प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी जनपच के अधिकारियों को अन्य प्रांतों से पैदल, साइकल, मोटर साइकल या अन्य प्राइवेट साधनों से यात्रा कर रहे प्रवासियों के लिए पुलिस प्रशासन को मुकमल विवस्था दिलाय जाने के निर्देश दिये हैं प्रदेश की मुख्या के दो टूक निर्देशों के बावजूद माथत अधिकारी कर्मी मुख्य मंत्री के आदेशों को दर्किना कर रहे हैं जिसका नतीज़ा ये है कि अभी भी राजमार्गो पर पैदल साइकल वा बाइक से आने जाने वाले प्रवासियों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा मंगलवार को सुल्तानपुर के करीब डेर दर्दन याप्री गुजरात के राजकोर्ट से ट्रेन से चलकर प्रयागराज पहुंचे वहां से वह सभी प्री बस सेवा की मदद से सुल्तानपुर जनपत के अयोध्या मार्ग परिस्थे ताबिश पब्लिक स्कूल पहुंचे जहां पहुंचने पर उन लोगों का परिक्षन करते हुए प्रशासन द्वारा अनुबंधित बस के माध्यम से जैसिंगपूर तहसील शेत्र के छीटपट्टी के आठ म से ये सभी 15 प्रवासी लोग सेमरी बाजार में करीब 2-3 घंटे निजी साधन का इंतिजार करते रहे अंततह मजबूर प्रवासियों ने डायल 112 पुलिस से मदद मांगी पुलिस ने उन सभी को 600 रुपए में एक निजी साधन बुकर के प्रवासियों को उनके अपने गंत् राज कुर्ट का किस देज़ुडा को ट्रें लावाद से कहां है कि सुल्तान पूर्श दा मुलबार कहां है इसे मरी आए तो आपको पास कहां छोड़ने वाली थी नहीं तो वह पर क्या बताए थे वां चीटए बताये थे ना ता प्को कहां छोड़ा लागे शिमरी हैं लगबक इतने लोग हो पंद्रे हैं